हेलो नमस्कार साथियो आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है आज मैं जानकरी लिए क्या है वो है बेंकिंग शेत्र में रिक्रूट्मेंट आई डे बी आई बैंक इसके लिए जो आवेदन मांगे गए है वो चार अगस्ति हैं जो सुरू हो गए है इसकी पूरी डिटेल्स म में दोंगा अगर वीडियो पसंद आती है तो शेयर जुरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जूरूर करें चलिए देखते हैं कि आगे इस नोटिफिकेशन में क्या-क्या जानकारी दी गए है क्या-क्या इलिजिबल्टी रहेगी कब-कब एक्जाम होंगे इसके फॉर में जो ओनलाइन अप्लाई होंगे इसके लिए जो पोस्ट है वो रहेगी 920 यानि की 920 पोस्ट है एसेंशिल क्वालिफिकेशन जो रहेगी ग्रेजवेट फॉम में ए रिकोनाइज्ट उनिवर्सिटी और विद मिनिमम 55 मार्क्स और 50 मार्क्स पॉर सेस्ट और पीड है और भी टूदिया नहीं कि है एज काउंट जो करेंगे वह एक जुलाई से काउंट करेंगे कि इतनाइच उमिनिमम एज उमिनिममम ऑज है जो ट्वंटी और मैक्सिम में जो 25 है इसमीं जो रिलेक्सेट्ट इसके साथ जोड़ेंगे वह अलग है टैन्टेटी जो रहेगी वह एक्जाम होने की वह 5 September रहेगी यानिकि 5 September जन्रल के लिए रहेंगे 307 पोस्ट, SC के लिए 138 और ST के लिए 69, OBC के लिए 248 और EWS के लिए 92, विज्वल हैंडिकेप के लिए 9, और तो हैंडिकेप के लिए 9 और हैंडिकेप के लिए 9 और जो अलग परकार किसी एदर इंटलेटिकल जो डिसेबलेटी होती है उसके लिए 9 पोस्ट, यह आपको पता ही चल गया होगा कि ग्रेजुएट में 55 मार्क्स होने चाहिए और 50 मार्क्स पोर SCST और हैंडिकेप के लिए एक्टिविटी एज और कट ओफ डिट जो इलिजिविल्टी क्राइटेरिया के लिए जुलाई वन रहेगी जुलाई फास्ट ऑफ जुलाई 2021 ओनलाइं डेजिस्टेशन जो अगस्त चार से सुरू हो गया है अगस्त अठारा तक ओनलाइं टेस्ट के ल जो इसको के लुद KVLB एकरी एक सब्सक्राइघ स्काइब कैसे तो यह रहेंगे यह कॉंट्रेक्ट वेशिक रहेंगे एन्म पर को स्काइब रहेंगे एक साल के लिए फिर उसको बड़ा कि यह दो साल और भी किया जा सकता है इसको आज जो period complete होने के बाद on successful completion of a period of three years of contractual services तो फिर उसके बाद उनको है जो दिया जाएगा उससे पहले जो रहेगा पर month in the first year जो रहेगा 29,000 second year रहेगा 31,000 और 34,000 फिर्ट थर्ड यर के लिए उसके बाद क्या होता है कि इस एक्जीगुटिव इसलोट भी टाइटल टूड़ा एनिया जाएगा जब यह फर्स एकिन्ड और का तो उसके उसको पास करके जो यह पर्मानेंट हो जाते है इस ट्राइटेरिया नेशनल सीटिजन सी पहने चाहिए हिंडिया के इस ट्वंटियर ट्वंटिफाइव एर कटेग्री वाइज जो रिलेक्शेशन रहती है फाइव यह तरी यह टनियर वह उस 25 में एड कर कि एडिकेशन क्वालिफिकेशन 55 मारक से बता दिया मैंने आपको और मारक सीट डिगरी सर्टिफिकेट इस ग्रेजुएट ऑन जुलाई फस्ट ऑफ 2021 जो वही कंडियेट अपलाई कर सकते हैं जिनका भी यह में है जो पास हो गया एक जुलाई से पहले-पहले उसके बाद जो रहेगा नोन डिफंडेबल एप्लिकेशन फी और इंटिमेशन चार्जी जो रहेंगे 200 रुपीज रहेंगे सब्सक्राइब के लिए और 1000 रहेंगे फॉर आल अदर्स जैसे जो भी कंड्रेट से जैसे जनरल के ओभी सी के उनके सब्सक्राइब के चार्ज इस कितने है वन थाउजंट यानि कि पहले से फीश है जो अभी और बढ़ा दी गई है हाँ टो अप्लाई कैसे अप्लाई करेंगे इसके लिए जो कि इसमें सबसे पहले आपके बास के फोटोग्राफ सीनेचर लेफ्ट संब इंप्रेशन जैसे आई बीपीएस के फॉर्म फिल होते हैं वैसे ही यह फॉर्म फिल होगा यह सभी उसमें जो डाइमेंट संदी गई है अप्लिकेशन चार अगस्ते यह फिर दुबारा से दिया गया है कि इस जो इंटिमेशन चार्जी जो अलग से लिया जाएंगे आइडी बैंक की वेब साइट है आइडी बी आइडो बैंक नोट इन इस पर जाएंगे तो आपको केरियर में क्लिक करना है करंट ओपनिंग कर देंगे पेमिन जो फीज की रहेगी वह वो online 對विट होगा networking से debit card से किसी से भी कर सकते हैं अधे बहुत हैं है और लियारी आइदे का एडिदे से जो आपको है'd कि जाएगी 10th tandem के जो hours टेंड़न सीट पर जो यह चैज साफा जो जो एज क्राइटेरिया जो काउंट किया जाएगा वरक एक्सपीरियंस इफ टेक्लेर इंद अप्लिकेशन वर आल्दा डोक में जिस किसी को भी किसी प्रिकार का एक्सपीरियंस और उसने फों में दर्शा रखा है तो वह जो बाद में भी आपके पास रहना चाहिए उसका सर कर्विकेट वह एक इक अडिक लीए घ्ली कंडिडेट के लिए उनके लिए भी ओना चाहिए है एंडीकेशन प्रोसिस रहे जो प्रिलीम एकजाम होगा वह रहेगा वान फिफ्टी मार्ट का नाइंटि बिनिट्स का ताइम होगा रिजन इंगलिश लेंग्वेज और क्वा सब्सक्राइब कर सकते हैं इसके लिए जब एक्जाम होता है तो उससे पहले है जो एक बार है जो ट्रेनिंग भी दी जाती है कि कि आपका में एक्जाम कैसा रहेगा कैसे आप जो उसको छोल्व कर सकते हैं ऑप्शन बगेरा के बारे में बताया जाता है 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 जो प्रेलिम एक्जाम होना रहता है उससे पहले यह ट्रेनिंग वाले के एड्मिट कार्ड आ जाती है कि उसके बाद गाइडलाइन जनरल इंस्ट्रेक्शन से यह सभी पढ़ लीजेगा एक बार वीडियो को पोज करके नोटिफिकेशन को अच्छे सेजों एक बार रीड कर लीजिए गा कि उसके बाद यह अनेक्शर दिये गए है कि फोटो का साइज क्या रहेगा सिंगे चाय लैफ ताम इंप्रेशन तो यह सब चीजें अप्लोडिंग डॉकुमेंट्स कैसे अप्लोड करेंगे उसके बाद है जो सेंटर रहेंगे वह स्टेट वाइज कहां पर दिये गया कहां उत्तर परदेश वेस्ट पेंगोल तो यह सभी है जो सेंटर दिये यह डिटेल नोटिफिकेशन करता है यह पूरा है उमीद करता हूं कि आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो वीडियो को सेयर जुरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जूरूर करें इसमे कि बैंकिंग एक्जाम से रिलेटिद किस टाइब के क्योस्टन आती है वह तो आप कमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके हमसे हैं जो पूछ सकते हैं धन्यवाद